नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में, जिसमें हम देखेंगे गणित के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो कि आपके TET, CTET, UPTET, super TET, H TET आदि शिक्षक भर्ती परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न दिया है, दो भाइयों की आयु का योग तथा अंतर दोनों ही रूढ़ संख्याएं हैं। रूढ़ संख्याएं दोस्तों अभाज्य संख्याएं होती हैं। यदि बड़े भाई की उम्र तेईस वर्ष हो तो छोटे भाई की उम्र क्या हो सकती है? यानी कि दोनों ही रूढ़ संख्याएं आनी चाहिए, इनका योग तथा अंतर। तो पहले बड़े भाई की जो उम्र है वो तेईस वर्ष है, तो छोटे भाई की उम्र बताने में क्या हो सकती है? तो इसमें हम ऑप्शन का सहारा लेंगे, उसके ज़रिए से प्रश्न को हल करेंगे। तो देखिए बड़े भाई की उम्र क्या है, उम्र दे रखी तेईस वर्ष, ठीक है, तेईस वर्ष है। अब पहले ऑप्शन से लेते हैं, ऑप्शन वन से, पहले से फर्स्ट से लेते हैं। फर्स्ट में कितना, आठ वर्ष। वो कह रहा है योग और अंतर, योग कितना तेईस प्लस आठ बराबर कितना हो गया बत्तीस, आठ इकतीस, इकतीस। और अंतर कितना हो जाएगा, योग तो हो गया है, अंतर हो जाएगा, अंतर लिखते तेईस माइनस आठ बराबर कितना हो गया अंतर, ये आठ बारह तीन पंद्रह, पंद्रह आ गया। तो पंद्रह तो कट रही है, तीन पंजे पंद्रह, अभाज्य संख्या नहीं है तो ये नहीं हो सकता। अब हम लेते हैं बारह वाला, तो बारह प्लस करेंगे तो कितना होगा, पैंतीस हो जाएगा, सात पंजे पैंतीस, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन सेकंड आ गया। अब लेते हैं option third, third third option दिया अठारह, तो यहाँ योग करेंगे, योग बराबर हो जाएगा तेईस प्लस अठारह, तो ये हो गया इकतालीस, रूढ़ संख्या है। अब कर लेते हैं अंतर, अंतर करेंगे तो ये हो जाएगा तेईस माइनस अठारह बराबर पाँच, तो ये भी रूढ़ संख्या है और ये भी रूढ़ संख्या है, ना तो तेईस किसी से कट, इकतालीस किसी से कट रही है और ना ही पाँच, तो इसका ऑप्शन जो हमारा हो जाएगा अठारह जो है सही हो जाएगा, थर्ड वाला। तो छोटे भाई की उम्र कितनी होगी, अट्ठारह वर्ष। आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दिया है, दो अंकों वाली संख्या के दोनों अंकों का योग है नौ, नौ है पहला। दूसरा हो गया, संख्या के में सत्ताईस जोड़ दिया जाए तो अंकों का क्रम उलट जाता है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए हमको ऑप्शन दिए हैं, ऑप्शन में दोनों अंकों का इसका नौ है, सात और दो नौ है, इसका छः और तीन नौ है, छः और तीन नौ है। पहला तो सही है कि अंकों का योग कितना है, सभी का नौ नौ है। अब हमको ये देखना है अगर सत्ताईस जोड़ दिया जाए तो क्या अंकों का क्रम उलट रहा है किसी का। तो सबसे पहले हम देखते हैं पहले ऑप्शन को, ए में, ए में देखते हैं, ए का करते हैं हम चौवन प्लस सत्ताईस, तो ये कितना हो गया, ग्यारह सात चार ग्यारह की एक पाँच सात और एक आठ, इक्यासी हो गया। होना कितना चाहिए, पैंतालीस, नहीं हुआ, ये नहीं हो सकता। अब देखते हैं ऑप्शन बी में, बी में क्या है, बी है सत्ताईस है, सत्ताईस में प्लस करते हैं सत्ताईस का सत्ताईस ही जोड़ना है, प्लस करेंगे तो सत्ताईस दूनी चौवन, ये चौवन हो गया, तो ये भी नहीं होगा क्योंकि क्रम उल्टा नहीं है, बहत्तर होना चाहिए। अब करते हैं सी में, सी में कितना है, सिक्सटी थ्री है, प्लस करेंगे सत्ताईस का, सब में सत्ताईस जोड़ने पर संख्याओं का क्रम उलट जाए, छत्तीस होगा, नहीं होगा, ये कितना हो जाएगा, सत्तर अस्सी नब्बे, ये भी नहीं हुआ। अब आते हैं डी में, डी में कितना है, छत्तीस, छत्तीस में अगर सत्ताईस प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सात छः तेरह की तीन और पाँच और एक छः तिरसठ, तो ये क्या क्रम उलट गया, यहाँ छत्तीस से तीन छः है या छः तीन हो गया, तो इसका ऑप्शन डी जो हमारा सही हो जाएगा। इस तरह से आप प्रश्नों को ऑप्शन की सहायता से भी बहुत ही आसानी से हल कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये प्रश्न भी आपको समझ आया होगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। हमने अपनी इस वीडियो में उन्हीं प्रश्नों को शामिल किया है जो किसी न किसी एग्जाम में, टेट एग्जाम में पूछे गए। ये आपका CTET 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है, जो दिया है निम्नलिखित में से कौन सा सही है। दिया एक हज़ार का के जो परवर्ती का पूर्ववर्ती का होता है। अब देखिए परवर्ती और पूर्ववर्ती क्या होता है। देखिए परवर्ती मान लेते हैं पाँच संख्या ले लेता हूँ, तो ये क्या हो गया पूर्व, और इसे कहते हैं परवर्ती। पर पूर्ववर्ती पूरा लिख देते हैं और परवर्ती। अब पाँच का पूर्ववर्ती कितना हो गया चार, और परवर्ती कितना हो गया छः। ठीक है, अब इसमें हम पूछा क्या गया है, ऑप्शन दिए इसमें से कौन सा सही है। देखिए एक हज़ार है तो एक हज़ार का परवर्ती कितना होगा, यहाँ हम लिख लेते हैं एक हज़ार, एक हज़ार का परवर्ती प्लस वन करेंगे यहाँ पर, बराबर हो जाएगा एक हज़ार एक। इधर क्या है, इधर एक माइनस करेंगे, एक हज़ार एक कम करेंगे ना इधर, तो माइनस एक कर देंगे तो ये हो जाएगा नौ सौ निन्यानवे और ये हो जाएगा एक हज़ार एक। तो पूर्ववर्ती परवर्ती ये हो गया। अब वो कह रहा है कि सही एक हज़ार के पूर्ववर्ती का परवर्ती एक हज़ार है, एक हज़ार के पूर्ववर्ती, पूर्ववर्ती तो ये हो गया एक हज़ार का, ठीक है, पूर्व पूर्ववर्ती नहीं एक हज़ार का परवर्ती, परवर्ती ये हो गया, और इसका परवर्ती पूर्ववर्ती क्या होगा, इसका पूर्ववर्ती एक हज़ार हो जाएगा। ठीक है, एक हज़ार के परवर्ती का पूर्ववर्ती एक हज़ार है, तो ये हमारा सही हो जाएगा। देखिए एक बार और इसे अच्छे से समझ लेते हैं। देखिए वो कह रहा है कि एक हज़ार, एक हज़ार का परवर्ती, एक हज़ार का परवर्ती वन प्लस करेंगे तो यह हो जाएगा एक हज़ार एक। ठीक है, एक हज़ार एक हो गया। अब इसका हमें पूर्ववर्ती बताना, इसमें से एक माइनस करेंगे तो एक हज़ार ही रह जाएगा।
ठीक है, तो इस तरह से एक हज़ार का पूर्ववर्ती और परवर्ती, परवर्ती का पूर्ववर्ती एक हज़ार होता है। तो ऑप्शन फर्स्ट जो हमारा इसमें सही हो जाएगा। तो आशा करता हूँ ये प्रश्न भी आपको समझ आया होगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। ये प्रश्न भी आपके CTET 2012 में पूछा जा चुका है। इसमें दिया है यदि संख्या इतने को पाँच सौ सड़सठ से विभाजित किया जाता है तो भागफल क्या हो। तो सिंपल है, हम इसमें इसका भाग देते थे, हमें भागफल जो है मिल जाएगा। Five six seven five six seven five six seven, तीन बार है और फाइव सिक्स सेवन का ही भाग देना है। तो एक बार चला जाएगा पहले में तो फाइव सिक्स सेवन कट गया, यहाँ शून्य आ गया। फिर हम पाँच को नीचे लाएंगे तो भाग जाएगा नहीं, तो फिर एक शून्य यहाँ बढ़ाएंगे, फिर हम छः को नीचे लाएंगे फिर भी भाग नहीं जाएगा तो फिर एक शून्य बढ़ाएंगे। फिर जैसे ही हम सात को नीचे लाते हैं, सात को तो भाग ही एक बार और चला जाएगा। Five six seven five six seven एक बार, तो फाइव सिक्स सेवन घटेगा तो कुछ नहीं बचेगा यहाँ पर। फिर फाइव नीचे लाएंगे, फिर एक शून्य बढ़ाएंगे, फिर सिक्स लाएंगे, फिर शून्य बढ़ाएंगे, फिर सेवन लाएंगे, फिर एक बार फिर कट जाएगा ये फाइव सिक्स सेवन, कुछ नहीं, यहाँ एक। तो भागफल कितना मिला, one double zero one double zero one. तो one double zero one double zero one हुए, ऑप्शन सी में हमारा सही हो जाएगा। ऑप्शन संख्या इतने और उसके अंकों को पलट देने पर प्राप्त संख्या का अंतर होगा। यह प्रश्न आपके CTET 2012 में पूछा गया था। तो इसमें जो संख्या दी है हमें पाँच हज़ार छः सौ इकहत्तर को अंकों को पलट देने से इसके जो अंतर आएगा संख्याओं का वो कितना होगा। तो देखिए पहले हम संख्या लिख लेते हैं फाइव सिक्स सेवन और वन। अब इसके अंकों को पलट देते हैं तो पहले कौन सा आएगा, वन आएगा, फिर सेवन, फिर सिक्स आएगा और फिर फाइव आएगा। अब इसका क्या अंतर करना है, अंतर करेंगे तो माइनस कर लेंगे, तो ये ग्यारह हो गया, यहाँ पर एक हासिल लेंगे, यहाँ ग्यारह, ग्यारह में से पाँच जाएंगे तो छः आ जाएगा, यहाँ पर ये छः रह गया तो ये शून्य हो जाएगा, छः में से छः। अब यहाँ रह गया छः, एक हासिल लेंगे तो सोलह, सोलह में तो सात जाएगा तो नौ आ जाएंगे, और यहाँ रह गए चार, चार में से एक माइनस करेंगे तो तीन रह जाएगा। तो आंसर आ गया तीन हज़ार नौ सौ छः। तो तीन हज़ार नौ सौ छः हमारा ये डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न दिया तिरसठ हज़ार छः सौ छः में छः के स्थानीय मानों का योगफल है, यानी कि छः दो तीन जगह दिया है, एक दो तीन, तो इसके स्थानीय मान जो है उसका हमें जो है योग बताना है। तो स्थानीय मान होता है जो संख्या जिस स्थान पर होती है उसके आगे उतनी जीरो लगा देते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं छः, छः ले लिया, छः एक दो तीन चार, चार शून्य लगा देते हैं, एक दो तीन चार, ठीक है। फिर लेते हैं हम दूसरा वाला छः, ये छः सौ छः वाला, तो छः सौ छः वाले में छः ले लेते लिखते थे हम यहाँ, क्योंकि एक दो शून्य बढ़ानी है, दो। अब लास्ट में छः है तो छः यहाँ लिख देते हैं। अब क्या योगफल पूछा है इनका, तो हम इनको प्लस कर देते हैं, प्लस करेंगे तो देखिए छः यहाँ आ जाएगा, छः और एक शून्य शून्य आ जाएगा यहाँ, फिर छः आ जाएगा, फिर एक शून्य है तो यहाँ शून्य आ जाएगा और ये छः आ जाएगा। तो साठ हज़ार छः, साठ हज़ार छः क्या हो गया हमारा, हो गया आंसर। तो ऑप्शन ए जो हमारा सही होगा। और इसमें ये भी CTET 2012 में जो क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न दिया है उन्नीस हज़ार प्लस उन्नीस सैकड़ा प्लस उन्नीस इकाई बराबर है, किसके बराबर है? ये भी CTET 2012 में क्वेश्चन पूछा गया। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं उन्नीस हज़ार, तो उन्नीस लिखेंगे, हज़ार हज़ार से गुणा कर दो यहाँ, बराबर कितना हो गया उन्नीस हज़ार, उन्नीस हज़ार हो गया। उन्नीस सैकड़ा, उन्नीस लिखो यहाँ, सैकड़ा मतलब सौ, सौ से गुणा कर दो, ठीक है, तो उन्नीस सौ हो जाएगा, उन्नीस एक नौ और सौ, इस तरह से लेकर उन्नीस सौ हो गया। उन्नीस इकाई, उन्नीस लिखेंगे यहाँ, इकाई मतलब एक, तो एक से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा उन्नीस ही रहेगा, तो लास्ट में उन्नीस हम यहाँ लिख देंगे उन्नीस, ठीक है, इकाई की जगह। अब इन इकाइयाँ हैं बराबर किसके है, तो यहाँ प्लस कर देते हैं, किसके बराबर आएगा, एक शून्य यहाँ लगा लो, यहाँ लगा लो, एक यहाँ लगा लो, जोड़ने में आसानी रहेगी। तो ये नौ हो जाएगा यहाँ नौ, ठीक है, एक है जीरो ऊपर एक आ गया, या शून्य या नौ है, नौ आ गया, फिर नौ और एक दस और दस का जीरो हो जाएगा और एक की जगह दो हो जाएगा, तो बीस हज़ार नौ सौ उन्नीस हो गया, बीस हज़ार नौ सौ उन्नीस। तो किसमें, ऑप्शन बी में जो है हो गया ये। तो ये हमारा आंसर हो गया बीस हज़ार नौ सौ नौ। आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। यह प्रश्न बहुत ही अच्छा है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ये पी टेट यानी कि पंजाब टेट 2011 में पूछा गया है और CTET में भी पूछा गया है ये क्वेश्चन है। तो इस देखिए कि प्रश्न क्या है, दो अंकों की संख्या तथा उसके स्थान परिवर्तन से बनने वाली नई संख्या का योग कितना, एक हज़ार वो एक सौ दस है। यदि उन अंकों का अंतर चार हो तो संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इसमें अंतर तो सभी में चार है, छः दो अंतर चार है, सात तीन अंतर चार है, चार आठ चार अंतर चार है, पाँच एक अंतर चार है, तो इसमें से कोई सी भी संख्या हो सकती है। तो मान लेते हैं, मान लेते हैं वो संख्या है, माना हुआ संख्या संख्या है जैसे दस, दो अंकों की है तो हम मान लेते हैं दस एक्स प्लस वाई, ये संख्या है। अब कह रहा है कि स्थान परिवर्तन से बनने वाली नई संख्या का योग, मतलब ये संख्या और इसके अंकों को पलट दें तो उन दोनों के योग कितना हो जाएगा, एक सौ दस हो जाएगा। तो हम लिखते हैं यहाँ पर दस एक्स प्लस वाई प्लस दस वाई प्लस एक्स, संख्या पलट दी मैंने, अंकों को पलट दिया, बराबर किसके, एक सौ दस के, ठीक है, एक सौ दस के बराबर है। तो देखिए ये दस एक्स है, ठीक है, एक एक्स ये है, तो क्या हो जाएगा ग्यारह एक्स प्लस एक बाई ये और दस बाई ये, तो ग्यारह बाई ये हो जाएगा, ग्यारह बाई और बराबर कितना हो जाएगा एक सौ दस। अब जो ग्यारह है, ग्यारह से काट देते हैं, ग्यारह ग्यारह कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ दस रह जाएगा और यहाँ रह जाएगा एक्स प्लस वाई बराबर दस। ग्यारह कॉमन ले, ग्यारह से काट दिया, एक ही एक ही अंक से जो हमने काटा है सभी को, तो ग्यारह एक्स प्लस वाई बराबर दस रह गया, एक्स प्लस वाई बराबर दस रह गया। अब दूसरा कंडीशन दे रहा है कि यदि उन अंकों का अंतर चार हो, ये तो अंक आ गए, अब एक्स माइनस वाई बराबर हो गया चार। देखिए ये माइनस के ये प्लस के, एक्स प्लस वाई बराबर दस मिला और एक्स माइनस वाई बराबर चार दे रखा है अंतर, तो चार लिख लिया मैंने। अब इसको क्या करते हैं, का समीकरण को हल कर लेते हैं। ये प्लस का ये माइनस का, अगर जोड़ेंगे तो ये कट जाएगा जोड़ने पर, पड़ा है ना इस तरह से जोड़ने पर ये कट गया, तो यहाँ आएगा टू एक्स बराबर हो गया चौदह, तो एक्स बराबर हो जाएगा चौदह बटे दो, दो से काटेंगे दो सत्ते चौदह, सात बार आया, तो एक्स बराबर कितना मिल गया सात, एक्स बराबर सात मिल गया। अब ये एक्स का मान हम अगर हम इसमें रख दें, एक्स प्लस वाई बराबर कितना है दस, फर्स्ट में इसमें रख देते हैं, तो एक्स का मान आ गया सात प्लस वाई बराबर दस, तो वाई बराबर हो जाएगा सात घूम के इधर जाएगा माइनस में हो जाएंगे, तो दस माइनस सात बराबर तीन, तो वाई बराबर हो गया तीन, तो संख्या हो गई कितनी एक्स प्लस वाई, तो संख्या हो जाएगी तिहत्तर, यानी कि वो संख्या कौन सी होगी तिहत्तर। तो ऑप्शन जो है बी हमारा सही हो जाएगा तिहत्तर। तो आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। प्रश्न दिया है पचास को आधे से विभाजित करो तथा बीस जोड़ो, इसमें से पैंतीस घटाओ, तुम्हें क्या प्राप्त हुआ। तो जैसे जैसे बोल रहा है वैसे वैसे लिख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले बोल रहा है पचास, पचास को आधे से यानी कि एक बटा दो से काट दो, फिर इसमें बीस जो है जोड़ो, बीस प्लस कर दो, और इन सब में से क्या पैंतीस जो है माइनस कर दो, पैंतीस माइनस कर दो। अब बराबर क्या मिला वो हमें बताना है, ठीक है। अब देखिए पचास, इसको संख्या को अगर हम गुणा में करेंगे तो ये संख्या पलट जाएगी। कैसे, देखिए ऐसे, ये पचास गुणा में करेंगे तो दो बटा एक हो जाएगा, ये गुणा में करेंगे तो ये हो गया प्लस, ठीक है, और प्लस बीस आ गया और माइनस करेंगे पैंतीस, तो पचास दूनी सौ हो गया, प्लस में बीस आ गया और माइनस आ गया पैंतीस, ठीक। अब क्या करेंगे जी, हो गया एक सौ बीस माइनस पैंतीस बराबर कितना रहा एटी फाइव। तो ये क्या हो गया हमारा आंसर, कितना प्राप्त हुआ पचासी। तो ऑप्शन बी जो हमारा सही हो जाएगा। तो आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। ग्यारह इकाई, ग्यारह दहाई और ग्यारह सैकड़े बराबर हैं। ये प्रश्न आपका UPTET 2013 में पूछा जा चुका है। तो हम सबसे पहले लिख लेते हैं, दहाइयाँ लिख लेते हैं। तो सबसे पहले ग्यारह इकाई है, फिर दहाई है, फिर सैकड़ा है। तो सबसे पहले हम दहाई लिखते हैं, ग्यारह, दहाई का मतलब होता है दस, तो ग्यारह दस करेंगे हम इसको तो हो जाएगा एक सौ दस, ग्यारह दहाई एक सौ दस होता है, ठीक है। फिर आते हैं सैकड़ा, ग्यारह सैकड़ा, दहाई सैकड़ा, पहले यहाँ लिख लेते हैं सैकड़ा, ग्यारह सैकड़ा है तो ग्यारह गुणा सौ, सौ करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ग्यारह सौ, ग्यारह सौ, ठीक। इतना समझ में आया। ग्यारह दहाई हो गया और ग्यारह सैकड़े हो गए। अब ग्यारह इकाई लिख लेते हैं, ग्यारह गुणा इकाई का मतलब होता है एक, तो हो जाएगा ग्यारह। अब इन सबको हम जोड़ लेते हैं। देखिए ग्यारह सौ ये है और ग्यारह ग्यारह सौ ये है, एक सौ दस ये है, और जोड़ेंगे तो एक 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 आएगा यहाँ पर, ठीक है। फिर एक अंक एक और एक दो, दो हो जाएगा यहाँ पर। फिर तीसरा लेते हैं हम, एक ये हो गया और एक दो हो गया, दो और एक आ गया ये, तो बारह सौ इक्कीस, बारह सौ इक्कीस जो है इनका योग है। तो ऑप्शन कौन सा हमारा सी सही हो जाएगा, बारह सौ इक्कीस। तो आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। मोहन ने अपनी माँ से कहा कि उसकी गुल्लक में ग्यारह हज़ार ग्यारह सौ ग्यारह रुपये जमा हो गए हैं, यह धनराशि क्या है? यह प्रश्न भी आपका UPTET 2013 में जो है पूछा जा चुका है। तो मोहन ने अपनी माँ से क्या कहा है कि उसने कहा ग्यारह हज़ार, तो ग्यारह हज़ार लिख लेते हैं हम सबसे पहले, ग्यारह हज़ार, ठीक है, ग्यारह हज़ार लिख लिए। अब क्या रहा ग्यारह सौ, ग्यारह सौ भी लिख लेते हैं, ग्यारह सौ ग्यारह, ग्यारह भी लिख लेते हैं यहाँ पर, ग्यारह सौ ग्यारह, इतने रुपए हो गए उसकी गुल्लक में। जोड़ के बता दो कितने हो गए, एक आ गया, एक आ गया, ये एक यहाँ भी आ जाएगा, यहाँ दो, यहाँ एक, बारह हज़ार एक सौ ग्यारह रुपये। तो बारह हज़ार एक सौ ग्यारह ऑप्शन सी जो हमारा सही हो जाएगा, बारह हज़ार एक सौ ग्यारह रुपये, ये हो गया आंसर। तो उसकी गोलक में कितने रुपए हो गए, बारह हज़ार एक सौ ग्यारह। आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न दिया है सबसे छोटी अभाज्य संख्या है। ये प्रश्न में आपके UPTET 2013 में पूछा जा चुका है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अक्सर टेट एग्जाम में ये प्रश्न जो है देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या जो होती है वो होती है दो। याद रखना आप, सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है दो। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दिया है, मनोज एक पंक्ति में क्रम से प्रारंभ से यानी कि प्रारंभ से अठारहवां है और अंत से तेरहवां है। यदि पंक्ति में छह लड़कियां हैं तो पंक्ति में लड़कों की संख्या बताओ। तो देखिए मनोज को हम एक जगह बिठा देते हैं, मनोज ये इधर गया और इधर गया, ये बीच में है। तो वो कह रहा है कि प्रारंभ, ये तो मान लेते हैं प्रारंभ, ठीक है, और ये अंत, अंत से प्रारंभ से जोड़ते हैं तो ऐसे चलेंगे, कितना है प्रारंभ से अठारहवां, वन टू ऐसे करके ऐसे करके ये सत्रह आया और ये मनोज हो गया अठारहवां, ठीक है। इसी तरह कह रहा है अंत से तेरहवां है, ये वन टू थ्री आया और ये बारह हो गए और ये तेरहवां हो गया मनोज, तेरहवां। तो अब हमको जोड़ना है, कैसे जोड़ना है, देखिए सत्रह तो ये हो गए सत्रह और प्लस एक मनोज हो गया। अब बारह इधर से हो गए प्लस बारह, अब भाई अठारह तो हमने जोड़ लिया, ये एक, इसे एक मान लेते हैं क्योंकि अठारहवें नंबर पे भी आ रहा, अंत से तेरहवें नंबर पे भी आ रहा, तो एक ही तो है मनोज, दो तो है नहीं, तो ये मनोज हो गया एक। सत्रह ये हो गए, बारह ये हो गए, बराबर कितना हो गए अठारह व तीस हो गए, तीस टोटल। टोटल कितना आ गया, टोटल तीस हो गया बच्चों का। अब कह रहा है इसमें से छः लड़कियां हैं, तो लड़कियों की संख्या देखिए तीस में से माइनस छः करेंगे, छः लड़कियां, तो लड़के कितने रह जाएंगे चौबीस, चौबीस लड़के रह गए। तो आंसर जो है हमारा बी, चौबीस लड़के होंगे पंक्ति में। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न दिया है, संख्या दी है, मैं पाँच और छः के स्थानीय मानों का गुणनफल, स्थानीय मान निकालना है फिर उनका गुणनफल निकालना है। तो देखिए ये संख्या दी है मेरे को सात पाँच है, पाँच छः एक और शून्य। तो सबसे पहले पाँच के जो स्थानीय मान निकालेंगे वो क्या हो जाएगा, तो पाँच तो यहाँ हो ही जाएगा, एक दो तीन शून्य आ जाएंगे, एक दो तीन, पाँच का। अब हम छः का अगर निकालें, छः का स्थानीय मान है तो छः यहाँ आएगा, एक और दो, दो शून्य हो जाएंगे। अब इन दोनों का जो गुणा करना है, कैसे करना है, पाँच हज़ार गुणा छः सौ, गुणनफल बताना है। छः सौ को गुणा करेंगे तो संख्या कितनी आ जाएगी, देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच एक तीस हो जाएगा, तीस हो गया, और शून्य कितनी है पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तीन चार पाँच शून्य हुई, तो यहाँ लगा कॉमा एक यहाँ, कितना हो गया ये इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख तीस लाख, तीस लाख हो गया उन दोनों का गुणनफल। तो ऑप्शन जो हमारा ए सही हो जाएगा, नहीं पाँच है इसमें, इसमें छः, नहीं बी सही हो जाएगा हमारा ऑप्शन तीस लाख। तो आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न दिया है दस दहाई ग्यारह सैकड़ा बारह इकाई बराबर है। ये UPTET में पूछा गया प्रश्न है। तो हम देखते हैं, सबसे पहले वैसे ही लिख लेते हैं ग्यारह सैकड़ा फिर दहाई फिर इकाई। पहले लिखते हैं ग्यारह सैकड़ा मतलब सौ बराबर कितना हो जाए ग्यारह सौ, ग्यारह सौ क्या। अब कह रहा है कि दस दहाई दस लिखते हैं, दस गुणा दस बराबर दस दहाई सौ, सौ। फिर कह रहा है बारह इकाई, तो बारह लिखेंगे यहाँ, गुणा कर देंगे, इकाई का मतलब होता है एक, तो बराबर हो जाएगा बारह। अब बराबर है किसके बराबर है, तो ग्यारह और एक बारह सौ बारह हो जाएगा, ठीक है। ग्यारह सौ ये सौ जोड़ेंगे बारह, बारह सौ और बारह सौ में बारह जोड़ेंगे तो बारह सौ बारह आंसर। तो ऑप्शन जो हमारा डी सही हो जाएगा इसमें बारह सौ बारह। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर पसंद आई तो इसे लाइक करना और अपने दोस्तों को भी शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।